हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इंजीनियरिंग एट मोमेंट चैनल पे। इस लेक्चर में हम DOCUMENT, RECORD और इनके बीच के डिफरेंस के बारे में पढ़ेंगे, तो बने रहें इंजीनियरिंग एट मोमेंट चैनल पर। दोस्तों, DOCUMENT एक पार्ट ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, या तो रिटन फॉर्म में होती है ये, या तो प्रिंटेड फॉर्म में होती है, या फिर सॉफ्ट कॉपी और इलेक्ट्रॉनिक कॉपी के फॉर्म में होती है। ये एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। RECORD एक पीस ऑफ एविडेंस होता है किसी पास्ट एक्टिविटी के लिए। ये रिटन फॉर्म में भी हो सकता है और इलेक्ट्रॉनिक कॉपी भी हो सकता है। डॉक्यूमेंट्स को रिवाइज भी कर सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं, पर RECORD को कभी भी रिवाइज नहीं कर सकते और एडिट नहीं कर सकते। डॉक्यूमेंट्स को कभी भी एज एन एविडेंस यूज़ नहीं कर सकते, पर RECORD को हम एज एन एविडेंस यूज़ कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स को सिर्फ शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज़ किया जाता है, पर RECORD को लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज़ किया जाता है। अब ये एक इंस्पेक्शन रिपोर्ट का फॉर्मेट है। इसमें part number, part name enter करेंगे हम, इंस्पेक्टर नेम इंटर करेंगे, लोकेशन इंटर करेंगे और date of data collection enter करेंगे, डिफेक्ट के नेम इंटर करेंगे, टाइम स्लॉट्स एंटर करेंगे और उस टाइम स्लॉट्स में कितने कितने डिफेक्टेड पीस आए ये एंटर करेंगे। तो ये एक जनरल फॉर्मेट है, ये किसी भी पार्ट के लिए मेंटेन किया जा सकता है, किसी भी डेट के लिए मेंटेन किया जा सकता है। अब इस डॉक्यूमेंट को हमने फिल कर दिया साइड स्टैंड के लिए, उसका इंस्पेक्शन किसी बंदे ने किया है, उसका लोकेशन है कोई, उस पर डिफेक्ट्स के नेम एंटर किए हैं हमने, टाइम स्लॉट डाला है आठ से दस, दस से बारह, बारह से दो, दो से चार, चार से छः, छः से आठ और टोटल क्वांटिटी डाली है। तो दोस्तों ये एक RECORD हो गया किसी पास्ट एक्टिविटी के लिए और DOCUMENT एक ब्लैंक फॉर्मेट था। तो आपको इनके बीच का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। I hope आपको मेरा ये लेक्चर पसंद आया होगा और आपके लिए नॉलेजफुल होगा। मैं ऐसे और भी lectures engineering at moment channel पे आपके लिए लाता रहूँगा, तो बने रहें इंजीनियरिंग एट मोमेंट चैनल पे। और तीन चीज़ें ना भूलें दोस्तों, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। Thank you.